वो बहुत पढ़े लिखे थे, he was M A English, M A economics, मैंने पहले भी कई बार बताया, और मैं I was blank. तो वो इसलिए मुझे छोड़ के चले गए कि एक तो मेरी शक्ल अच्छी नहीं थी और दूसरा जो है वो मैं अनपढ़ थी। तो दो चीज़ें जो थी ना वो उनकी ज़िंदगी में उनको यानी कि ये बुरी लग गई कि एक तो मैं पढ़ी लिखी नहीं हूँ, दूसरा मैं खूबसूरत भी नहीं हूँ। इस वजह से वो मुझे डाइवोर्स नहीं दे के गए थे, वो मुझे छोड़ के चले। मैंने एक साल पहले अपने चैनल का आगाज़ किया और यही वो टूटा मोबाइल है जो आपने कहा भी है, जगह जगह से टूटा हुआ है बेचारा, लेकिन ये लकी मोबाइल है। इससे मेरे बेटे के साथ मिलके मैंने स्टार्ट किया था और अल्हम्दुलिल्लाह ये एक साल का मेरा सफ़र है ज़ीरो टू हीरो कि आज मेरे दो लाख आठ हज़ार सब्सक्राइबर हैं और ये लोगों का प्यार है। मैं सुसाइड करने लगी थी क्योंकि I am a patient of rheumatoid arthritis, तो it's very painful. तो मैं बड़ा डिसहार्ट हो गई थी। मैंने कहा मुझे बस मैं मायूस हो गई और मैं उसकी माफ़ी भी मांगती हूँ अल्लाह से कि एक लम्हे के लिए मैं डिप्रेशन में चली गई।
है जिसमें कहा जाता है कि Strong uzma ने अपने हस्बैंड की जो है वो दूसरी मैरिज वो भी खुद साथ उसके बैठकर वो करवाई है। तो ये आपने क्यों, मतलब ये आपने साथ बैठकर वो करवाई, क्या शो करवाया आपने? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान अहसन इजाज़ आपकी खिदमत में हाज़िर है और आप देख रहे हैं विजडम टीवी पाकिस्तान। नाज़रीन, पाकिस्तान की वो खातून जिसने एक टूटे हुए मोबाइल से अपने चैनल का आगाज़ किया और आज लोग इनको लाखों की तादाद में जानते हैं और इनकी फ़ैन फॉलोइंग है। आज हमारे साथ मौजूद हैं इस इंटरव्यू में उज़्मा और इनसे हम जानते हैं कि इन्होंने अपने चैनल का आगाज़ कब किया था और आज इनके चैनल पर कितने इनके फॉलोअर्स हैं। अस्सलाम वालेकुम
वालेकुम अस्सलाम।
जी, आपका यूट्यूब पे किस नाम से चैनल है?
Strong uzma। <laughs>
Strong uzma के नाम से आपका चैनल है और आपने अपने चैनल का आगाज़ कब किया था?
मैंने एक साल पहले अपने चैनल का आगाज़ किया और यही वो टूटा मोबाइल है जो आपने कहा भी है, जगह जगह से टूटा हुआ है बेचारा, लेकिन ये लकी मोबाइल है। इससे मेरे बेटे के साथ मिलके मैंने स्टार्ट किया था और अल्हम्दुलिल्लाह ये एक साल का मेरा सफ़र है ज़ीरो टू हीरो कि आज मेरे दो लाख आठ हज़ार सब्सक्राइबर हैं और ये लोगों का प्यार है जो कि पॉजिटिव मेरा कंटेंट था और मेरी स्टोरी बड़ी एक मोटिवेशनल थी जिसको लोगों ने सराहा और उससे वो मोटिवेट हुए, इंस्पायर हुए, तो लोग मुझे सपोर्ट करते हैं।
अच्छा, तो नाज़रीन, इसके साथ मैं आपको बताना चाहूँगा कि डेली पाकिस्तान पे भी इनका इंटरव्यू हो चुका है इससे पहले और, और भी मुख्तलिफ चैनल्स हैं, नेशनल टीवीज़ भी हैं जिन पे इनका इंटरव्यू हुआ है। इन्होंने अपनी सक्सेस स्टोरी भी बताई है और भी इन्होंने इंटरव्यूज़ दे चुकी हैं। ये जब आपने अपने चैनल का आगाज़ किया था तो क्या मकसद था चैनल शुरू करने का?
मैं सुसाइड करने लगी थी क्योंकि I am a patient of rheumatoid arthritis, तो it's very painful. तो मैं बड़ा डिसहार्ट हो गई थी। मैंने कहा मुझे बस मैं मायूस हो गई और मैं उसकी माफ़ी भी मांगती हूँ अल्लाह से कि एक लम्हे के लिए मैं डिप्रेशन में चली गई थी या जैसे भी है, तो मैं सुसाइड करने लगी तो मेरे बेटे ने मुझे बताया, मेरे बेटे ने मुझे बचाया और उसने मुझे कहा कि मामा जो मेन करैक्टर है मेरी स्टोरी का, जो हीरो है वो मेरा बेटा है। तो कहता मामा आप ना यूट्यूब पे चैनल बनाए। मैंने कहा मुझे नहीं पता था कि यूट्यूब क्या है, तो वैसे मुझे ये पता था कि यूट्यूब पे कोई वीडियोस वगैरह आती है, लेकिन ये नहीं मुझे पता था कि इससे इनकम भी आती है और इसको लोग सब्सक्राइब करते हैं, what ever जो भी था। तो मेरे बेटे ने मुझे चैनल बना के दिया, कहते हैं मामा मैं आपको चैनल बना के देता हूँ, आप अपनी लाइफ की स्टोरी यहाँ पर शेयर करें, इससे इनकम आती है तो हो सकता है कि इससे इनकम आए, वो इनकम आप वोमेन एम्पावरमेंट के ऊपर स्पेंड करना, तो कोई आपके लिए प्रे करे तो आप ठीक हो जाएंगी। तो ये उस बच्चे का आइडिया था, तो वो मुझे क्लिक कर गया। उसने चैनल बनाया इसी मोबाइल से, ये टूटा मोबाइल आज भी मेरे पास है, इससे हमने चैनल का आगाज़ किया। तो वो मेरी ऐसे बैठ के वीडियो बनाता था और फिर उसको बाद अब मेरे से मार भी पड़ जाती थी, क्योंकि कभी कोई फेरी वाला, सब्ज़ी वाला ये वो आते रहते तो वीडियो सही नहीं बनती थी। बारह लगाते गए। फिर एक दिन ऐसा हुआ कि एक कमेंट मेरा क्लिक हो गया, जिसकी वजह से फिर पूरी दुनिया को मेरी सक्सेस स्टोरी जो है ना वो पता चली कि this that, कि मैं ये थी अब ये हूँ, और कैसे मैंने, मेरे हस्बैंड ने मुझे अनपढ़ होने का ताना दे के छोड़ा था। फिर उसके बाद मैंने मैट्रिक से एम फिल तक अपना जो है एजुकेशन कंप्लीट की और उसके बाद मैंने यूट्यूब चैनल बनाया और वो भी सक्सेसफुल हो गया। तो लोगों को ये बात बड़ी क्लिक कर गई। तो बेसिक ये जो आइडिया था चैनल बनाने का, ये मेरे बेटे का था।
अच्छा, तो आप हमारे नाज़रीन को वो भी बताएं कि आपकी जब शादी हुई थी तो आपको आपके हस्बैंड ने दो साल बाद तलाक दे दी थी और छोड़ दिया था, तो किस मकसद के लिए उसने छोड़ दिया था, क्या वजह थी?
वो बहुत पढ़े लिखे थे, he was M A English, M A economics, मैंने पहले भी कई बार बताया, और मैं I was blank. तो वो इसलिए मुझे छोड़ के चले गए कि एक तो मेरी शक्ल अच्छी नहीं थी और दूसरा जो है वो मैं अनपढ़ थी। तो दो चीज़ें जो थी ना वो उनकी ज़िंदगी में उनको यानी कि ये बुरी लग गई कि एक तो मैं पढ़ी लिखी नहीं हूँ, दूसरा मैं खूबसूरत भी नहीं हूँ। इस वजह से वो मुझे डाइवोर्स नहीं दे के गए थे, वो मुझे छोड़ के चले थे। उनमें से मेरा एक बेटा था, वही मेरा बेटा जो आज मेरे साथ है। एक साल का था मेरा बेटा और मेरी शादी को दो साल और तीन माह हुए थे जब मेरे हस्बैंड मुझे छोड़ के गए थे। तो उनके बाद फिर मैंने अपनी स्टडी का जो सफ़र था वो स्टार्ट किया और छः साल के बाद फिर कोर्ट ने मुझे एक तरफा डिग्री दी थी, खुला लिया था मैंने। उन्होंने मुझे डाइवोर्स नहीं दी थी, वो लापता हो गए थे, मुझे छोड़ के फरार हो गए थे।
अच्छा, तो नाज़रीन ये वही खातून है जिन्होंने शादी के बाद पढ़ना स्टार्ट किया था और स्टडी में पहली मर्तबा जो है नाइन्थ क्लास में इन्होंने एडमिशन लिया था। और आपको कैसे ये जज्बा पैदा हो गया, मतलब जब कोई भी औरत जो है वो शादी करती है तो उसको कभी ये ख्याल ही नहीं आता कि वो अपनी स्टडी जारी रखे शादी के बाद, और वैसे भी आफ्टर मैरिज काफ़ी औरतें जो स्टडी कर रही होती हैं वो भी छोड़ देती हैं, तो आपको कैसे ये जज्बा, ये जुनून कैसे पैदा हो गया था आफ्टर मैरिज?
वो इसलिए हो गया था कि अगर मैं स्टडी ना करती तो फिर मैं क्या करती, तो मुझे फिर लोगों के बर्तन धोने थे या फिर सफाई करनी थी। दो ही चीज़ें हैं कि अनपढ़ औरत क्या करेगी, या अगर तो उसको स्किल कोई आती है, फ़र्ज़ करे जैसे सिलाई आती है तो घर में बैठ के सिलाई करेगी, अदरवाइज़ लोगों के सारी ज़िंदगी वो बर्तन धोएगी, तो लोगों के ताने। तो मुझे फिर जो है ना स्टडी वो मैट्रिक मुझे करना था, क्योंकि बेसिक नीड जो जॉब की थी वो मैट्रिक थी। तो फिर मुझे मैट्रिक करने का ये ख़्याल आया कि क्यों ना मैं मैट्रिक कर लूँ, लेकिन मुझे नहीं पता था कि मैट्रिक जो है वो मेरा इतनी जल्दी हो जाएगा और मैं उसको इतनी जल्दी विन भी कर लूँगी। तो मैंने फिर दिल से और पूरी अपनी ईमानदारी से और हार्ड वर्क के साथ मैंने स्टार्ट किया और अल्हम्दुलिल्लाह कि मुझे इसके ऊपर फ़ख्र भी आया कि मैंने किसी अकेडमी में नहीं गई पढ़ने के लिए, दो तीन अकेडमीज़ में गई, बट उन्होंने मुझे रिजेक्ट कर दिया कि अगर आप फेल हो गई तो हमारी अकेडमी की जो इमेज है, रेपुटेशन है वो ख़राब हो जाएगी, तो उन्होंने मुझे एडमिशन नहीं दिया। फिर एक स्कूल ने मेरा मैट्रिक का एडमिशन भेजा था, तो मैंने अपनी जो स्टडी है वो पार्क में बैठ के की अपने बच्चे के साथ। तो मैं बड़े मज़े से मैं लिखती थी, किसी से लिखना सीखा, किसी से पढ़ना सीखा, उसको मैं बार बार प्रैक्टिस करती थी। तो उससे फिर अल्लाह ताला आपके साथ होता है जब आपकी इंटेंशन अच्छी होती है। तो अल्लाह ने मेरा साथ दिया तो मैंने फिर मैट्रिक कर लिया। मैट्रिक के बाद फिर मैंने इंटर किया, इंटर के बाद मैंने बीकॉम किया, बीकॉम पार्ट टू में थी, फिर मुझे डाइवोर्स हुई यानी कि खुला हुआ कोर्ट से। फिर मैंने दोबारा सेकंड मैरिज हुई मेरी, और सेकंड मैरिज के बाद मेरी उनमें से एक बेटी पैदा हुई। तो बेटी पैदा होने के बाद फिर मैंने एम बी ए किया। तो ड्यूरिंग एम बी ए, मेरा एम बी ए का लास्ट सेमेस्टर था, तो मुझे जॉब ऑफर हो गई। एक गारमेंट्स की कंपनी थी, उसमें असिस्टेंट फाइनेंस मैनेजर की। तो मुझे बड़ी खुशी हुई कि मुझे एम बी ए में जॉब मिल गई। अभी मेरा एम बी ए यानी कि कंप्लीट भी नहीं हुआ, तो एम बी ए में वो जॉब मैंने स्टार्ट कर दी। अभी मुझे जॉब करते हुए दो माह ही हुए थे, तो मेरे हस्बैंड का ना ये जो सेकंड वाले हैं इनको एक्सीडेंट हो गया और इनकी टांग फ्रैक्चर हो गई। हमारा मेडिकल स्टोर है जो हम दोनों ने मिलकर बनाया था, तो फिर मुझे जॉब से रिज़ाइन करना पड़ा और मैंने फिर अपने मेडिकल स्टोर को संभाला। और मेडिकल स्टोर को संभालते संभालते फिर मैं खुद बीमार हो गई। और फिर जॉब्स तो मुझे बड़ी ऑफ़र हो रही है क्योंकि मैंने चाइनीज़ लैंग्वेज का भी कोर्स किया हुआ है, तो इसलिए मैं अब जॉब नहीं कर रही, क्योंकि मैं मुझे लगता है कि अपना बिज़नेस करना चाहिए, जॉब नहीं करनी चाहिए, क्योंकि जॉब में आप बाउंड होकर रह जाते हैं। नाइन टू फाइव इतने आवर्स में किसी कंपनी को क्यों दूँ, क्यों ना मैं अपनी कंपनी जो है उसको स्टैंड करूँ।
अच्छा, तीन महीने पहले आपकी एक और जो है वीडियो वो वायरल होती है जिसमें कहा जाता है कि Strong uzma ने अपने हस्बैंड की जो है वो दूसरी मैरिज वो भी खुद साथ उसके बैठकर वो करवाई है। तो ये आपने क्यों मतलब ये आपने साथ बैठकर वो करवाई, क्या शो करवाया आपने वैसे?
साथ मुझे बैठना तो नहीं चाहिए था, क्योंकि इंसान किसी को जहर भी दे और कहे ज़िंदा भी रहो तो ऐसा पॉसिबल नहीं होता। लेकिन मेरी मजबूरी थी, क्योंकि मेरे हस्बैंड कहते थे मैंने आपका हाथ पकड़ के ही जाना है, तो मैं बीमार हो गई, तो इसलिए मैंने अपने हस्बैंड की शादी करवाई क्योंकि वो सफ़र ना करे। क्यों मैंने खुद ही सेक्रीफाइस कर दिया अपने आप को, क्योंकि मैं सर्वाइव नहीं कर पा रही थी उनके साथ। तो इसका मतलब ये नहीं कि अब मैं सर्वाइव नहीं कर पा रही तो वो सर्वाइव करें। कुछ लोग होते हैं जो सर्वाइव कर जाते हैं, लेकिन वो नहीं करना चाह रहे थे, तो फिर मैंने उनकी शादी करवा दी और उनकी ही कज़न से करवाई, और ख़ुद साथ जाके बारात पे भंगड़े शंगड़े डाल के सारे पैसे पूसे लुटा के मैंने शादी करवाई, और वलीमा भी फिर हुआ, मेहंदी भी मैंने उनको खुद लगाई। तो बस फिर उसके बाद दिल पे थोड़ा पत्थर रखना पड़ा, जो कि मैंने आज भी रखा हुआ है। कभी कभी मैं डिसहार्ट हो जाती हूँ, लेकिन मुझे चाहिए कि मैं डिसहार्ट ना हूँ, क्योंकि वो भी मेरी छोटी बहन है, और अगर ये किस्मत में लिखा तो उनकी ज़िंदगी में उनको आना था, तो शायद मेरी जगह कहीं और हो, क्योंकि कई लोग मेरा वेट कर रहे हैं, कई दुनिया मेरा वेट कर रही है, कई प्रोजेक्ट्स हैं मेरे जिनको मैंने कंप्लीट करना है, तो मैं उन कामों में हूँ। और मेरे हस्बैंड के लिए मेरी बेगम वो सॉरी मेरे हस्बैंड ने अपनी शादी यानी कि करवा लिया, उनकी वाइफ आ चुकी है, वो उनके साथ हैप्पी भी हैं, मैं भी उनके साथ खुश हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि मेरी ज़रूरत लोगों को ज़्यादा है, तो इसलिए मैंने उनकी शादी करवा दी। और दूसरा I am happy.
अच्छा, तो नाज़रीन, जैसे कि आपने देखा ये हमारे पाकिस्तान का रियल फेस है और उन वुमेंस के लिए बहुत बड़ी ये मोटिवेशन है जो कि डिसहार्ट हो जाती हैं, जो कि छोटे छोटे मसलों को बड़ा बड़ा मसला जो है वो बना लेती हैं। तो ऐसी वुमेंस जो डिसहार्ट हैं और डीमोटिवेट हैं, उनको क्या पैगाम देना चाहेंगी आप?
मैसेज यही है कि पॉजिटिव सोचें और अपने दिल को बड़ा करें, क्योंकि ज़िंदगी बहुत छोटी सी है, कोई पता नहीं कब हमारी ज़िंदगी की शाम हो जाए। इसलिए अपने दिलो जान से पूरी मेहनत करें, हार्ड वर्क करें, कोई आपकी तरफ से कोई कसर बाकी ना रह जाए, और बाकी अल्लाह के ऊपर भरोसा करें, वो आपको आपकी मेहनत का रिवॉर्ड किसी भी सूरत में ज़रूर देता है।
चाहे वो कोई भी सूरत हो। तो अल्लाह किसी की मेहनत को अपने पास नहीं रखता, बल्कि उसका डबल क्रेडिट मिलता है। वो किस सूरत में मिले, कैसे मिले, आखिरत में मिल सकता है, दुनिया में मिल सकता है। इसलिए आप जो है ना वो दिलो जान से मेहनत करें और अपने जो फैमिली मैटर हैं उनको कोशिश किया करें कि वो सुलझाएँ। यानी कि हस्बैंड के साथ छोटी छोटी बात पे लड़ना, पैसों से, कपड़ों से, ये वो आम जो छोटे छोटे घर के प्रॉब्लम्स होती हैं, इनके साथ लड़ाई करके आप कोर्ट कचहरी में मत जाएँ, डाइवोर्स के तकाजे मत करें, अपने हस्बैंड का साथ दें। और अगर दोनों मियाँ बीवी मिल के चलें तो मेरे ख्याल में कोई भी चीज़ नामुमकिन नहीं है। मुश्किल ज़रूर होता है और पॉसिबल यानी कि हर चीज़ है, लेकिन उसके लिए हमें थोड़ी मेहनत ज़्यादा करनी पड़ती है। और फरिश्तों से बेहतर इंसान है, लेकिन इसमें मेहनत ज़्यादा लगती है। मैं फिर से कहूँगी कि हार्ड वर्क और आपकी इंटेंशन, जब ये दोनों एक लेवल पे होंगे तो आप इंशाल्लाह सक्सेसफुल हो जाएंगे। दूसरा, अपना पैशन और प्रोफेशन एक रखें, जो भी काम करें उसको पूरे इश्क के साथ करें, फिर आपको ज़िंदगी इंजॉय करने का मज़ा भी आएगा। और पॉजिटिव सोचें, क्योंकि पॉजिटिव जो पॉजिटिविटी होती है उसको आप लॉन्ग लास्टिंग इंजॉय करते हैं। नेगेटिविटी चंद दिन के लिए आती है फिर चली जाती है। आज भी देख लें आप, Strong uzma का नाम पूरी दुनिया में लोगों को याद रह गया, लोग आते हैं चले जाते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं मेरा नाम लोगों को इसलिए क्लिक कर गया क्योंकि मैंने ज़िंदगी में कभी हार नहीं मानी और अपनी ज़िंदगी को मैंने अल्लाह के हुक्म के मुताबिक स्ट्रगल की और सीधे रास्ते पे चली, तो उसका रिवॉर्ड, उसका क्रेडिट आपके सामने। और जहाँ तक चैनल की बात है तो चैनल मैंने बनाया, कोई मेरे पास प्रोफेशनल कैमरे नहीं है, प्रोफेशनल टीम नहीं है। मेरा बेटा छोटा मेरे साथ होता था, चिंग चिंग रिक्शे के ऊपर रमज़ान के अंदर हमने रायविंड तक, सियालकोट, गुजरांवाला तक स्टोरी की है और मुझे लगता है कि उसी का रिवॉर्ड है।
अच्छा, तो नाज़रीन, जैसे कि आपने इनका इंटरव्यू देखा, इतनी इंटरेस्टिंग इन्होंने बातें की और इतना इन्होंने उभारा, और मैं आपको बताऊं कि ये उन वुमेंस के लिए बहुत बड़ी मोटिवेशन है जो कि डिसहार्ट हो चुकी हैं, जो कि छोटे छोटे मसलों को बड़ा बड़ा मसला मान रही हैं और जो ये समझ रही हैं कि शायद उनकी ज़िंदगी जो है वो ख़त्म हो चुकी है, तो उनके लिए ये बहुत बड़ी मोटिवेशन है। इन इन्हीं की ज़बानी हमने सुना, इन, इनसे इंटरव्यू लिया हमने और आपको हमने दिखाया कि इन्होंने कितनी स्ट्रगल की है अपनी लाइफ में, कितनी इन्होंने हर्डल्स जो हैं वो पार किए हैं और फिर जाकर आज Strong uzma का नाम हर बंदा जो है वो ले रहा है और हर बंदा जो है Strong uzma के साथ इंटरव्यू करना चाह रहा है। तो इसके साथ ही नाज़रीन, अपने मेज़बान अहसन इजाज़ को इजाज़त दें और देखते रहें हमारा चैनल विज़डम टीवी पाकिस्तान। अल्लाह हाफिज़।